नमस्कार साथियों, मैं कृष्णानंद सिंह और आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna. आज हम लोग पिछले दिन जो छठे चरण शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया प्राथमिक विद्यालयों के लिए संपन्न हुई, उसी से रिलेटेड उसी के संबंध में बात करने वाले हैं। प्रारंभिक विद्यालयों में लगभग इक्यानवे हज़ार पदों पर चल रही शिक्षक नियोजन प्रक्रिया में अभी तक इस समय देखा जाए तो पचास हज़ार से अधिक पद अभी भी खाली रह गए हैं, यानी कि आधा से अधिक पद खाली हैं। शिक्षा विभाग को जो योग्य कैंडिडेट्स, जो सुयोग्य कैंडिडेट्स चाहिए था वह नहीं मिल पाया, जबकि यह छठा चरण संपन्न हो चुका है। अब छठे चरण के बाद जो सातवें चरण की तैयारी चल रही है शिक्षा विभाग के द्वारा, तो निश्चित रूप से जहाँ जहाँ पे शिक्षा विभाग से चूक हुई है, जहाँ जहाँ से गलतियाँ हुई है, तो निश्चित रूप से जो सातवें चरण की प्रक्रिया चलेगी उसमें ज़रूर सुधार किया जाएगा। संभवतः सातवें चरण में जो एक सेंट्रलाइज ढंग से, सेंट्रलाइज तरीके, केंद्रीयकृत तरीके से फॉर्म को लिया जाएगा, उसी कदम नक्शे पर चल करके जो सीट खाली रह जाते हैं उसको फुलफिल करने का प्रयास किया जाएगा। अभ्यर्थियों को निश्चित रूप से सातवें चरण का इंतज़ार है और जो छूट गए हैं अभ्यर्थी वह तो है ही, इसके साथ साथ उनकी संख्या में, यानी कि उन अभ्यर्थियों की संख्या में ज़रूर वृद्धि होगी, क्योंकि नए अभ्यर्थी भी सीटेट करके उसके बाद जो सारी प्रक्रियाएं होती है शिक्षक बनने की वह भी आ चुके हैं। तो सातवें चरण की प्रक्रिया का इंतज़ार है, लेकिन हम लोग इस वीडियो के माध्यम से सिर्फ समझने का प्रयास करते हैं कि जो यह छठा चरण चला, इसको चार पार्ट्स में बांटा गया था, लेकिन उसके बावजूद भी जितने अभ्यर्थियों का सिलेक्शन होना था, यानी कि जितने पद थे उन पे जिन अभ्यर्थियों का सिलेक्शन होना था वह नहीं हो पाया, योग्य अभ्यर्थी नहीं मिल पाया, या तो फिर कुछ न कुछ खामियां उसके साथ रही, या तो कुछ जहां पे फॉर्म उसको भरना था वहां पे नहीं भर पाए, इस वजह से वह वंचित रह, रह गए। तो किस प्रकार से उन अभ्यर्थियों का चयन हुआ, कितने सीट थे, स्पेशल केसेस के अंतर्गत, स्पेशल चरण के अंतर्गत कितने अभ्यर्थी का सिलेक्शन हुआ, उन सारे बिंदुओं पे हम लोग चर्चा करते हैं। इसके लिए बोर्ड की सहायता हमें आवश्यक होगी। तो शिक्षकों का पचास हज़ार पद खाली, यह हमने यहाँ पे हेडिंग बनाया है, और कुल पद आप समझ ही रहे हैं नब्बे हज़ार सात सौ बासठ था, यानी कि इसको यदि लगभग में कहा जाए तो इक्यानवे हज़ार पद कुल निर्धारित था उस पर प्राथमिक विद्यालयों के लिए सुयोग्य यानी कि अच्छे शिक्षक जाने थे। और यह बहाली प्रक्रिया 2019 से प्रारंभ हुई थी और 2019 से लगभग देखा जाए तो 34 महीना का समय लग गया इस प्रक्रिया को पूरा करने में, इस बहाली प्रक्रिया को। लेकिन उसके बावजूद भी एक नब्बे हज़ार सात सौ बासठ सीट फुलफिल नहीं हो पाया। तो छठे चरण को चार भागों में विभाजित किया गया। पहला था जुलाई और अगस्त, यानी कि दोनों मिलकर के जुलाई 2021 और अगस्त 2021 में दो चरण यहाँ पे हुआ। उसके बाद फरवरी में 2022 में पह, उसके बाद पहला चरण था, फिर स्पेशल राउंड यानी कि स्पेशल चरण 2022 में ही संपन्न हुआ। तो इस प्रकार से चार चरण को पूरा किया गया। छठे चरण में चार बार काउंसलिंग की गई और तीन चक्र में, जिसमें जुलाई, अगस्त और फरवरी 2022, जुलाई अगस्त 2021 में ही संपन्न हुआ था और फरवरी 2022 में, तो तीन चक्र में कुल चयन इकतालीस हज़ार पाँच सौ पंद्रह अभ्यर्थियों का हुआ था। और इन इकतालीस हज़ार पाँच सौ पंद्रह अभ्यर्थियों में नियोजन पत्र यानी कि नियुक्ति पत्र उनचालीस हज़ार संतावन को मिला। तो जो शेष बच जाते हैं कैंडिडेट्स, तो इसमें इकतालीस हज़ार पाँच सौ पंद्रह का चयन हुआ, लेकिन उनका सर्टिफिकेट या कुछ न कुछ ऐसी परेशानियों के वजह से मात्र नियोजन पत्र उनचालीस हज़ार संतावन अभ्यर्थियों को ही मिला। तो शेष रह गया उसमें से चौबीस हज़ार दो हज़ार चार सौ अंठावन, यानी इतना अभ्यर्थी चयन होने के बावजूद भी, काउंसलिंग होने के बाद भी उसे नियुक्ति पत्र नहीं प्राप्त हो पाया। अब 18 अप्रैल तीन चरण तीन चक्र समाप्त होने के बाद 18 अप्रैल को विशेष चक्र यानी कि स्पेशल राउंड रखा गया और उसमें से उस राउंड में 2300 की काउंसलिंग हुई थी और चयन हुआ 1377 का। नियुक्ति पत्र उन 1377 में नियुक्ति पत्र 932 का मिला और उसमें रह गया शेष प्रमाण पत्र जो संदेहास्पद में था, प्रमाण पत्र में कहीं ना कहीं कुछ डिमेरिट्स या गलतियां थी, इस वजह से 445 कैंडिडेट चयनित अभ्यर्थी भी नियोजन पत्र यानी कि नियुक्ति पत्र नहीं प्राप्त कर पाया। तो इस प्रकार से कुल मिलाकर के देखा जाए तो उनचालीस हज़ार संतावन, यहाँ पे उनचालीस हज़ार संतावन और जो विशेष चक्र में चला था 932 दोनों मिला करके उनचालीस हज़ार नौ सौ नवासी, लगभग में इसको कहा जाए तो चालीस हज़ार अभ्यर्थियों को, चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र मिला। तो रह गया खाली पद कुछ विषय था जो कि योग्य कैंडिडेट, योग्य अभ्यर्थी सरकार को और शिक्षा विभाग को नहीं मिल पाई और उसमें से जो स्पेशल सब्जेक्ट था उसी के अभ्यर्थी रह गए। तो वह सब्जेक्ट था विज्ञान, साइंस में, उसके बाद मैथ में, फिर अंग्रेजी, उर्दू, संस्कृत और हिंदी। तो इन पदों के लिए अभ्यर्थी पहुंचा ही नहीं था काउंसलिंग के लिए, परिणाम स्वरूप वह पद खाली रह गया। और सामाजिक विज्ञान में देखा जाए जो सोशल साइंस है उसमें अभ्यर्थियों की संख्या ज़्यादा थी और सीट की संख्या कम थी, इस वजह से वह अभ्यर्थी भी सड़क पे घूमते नजर आए। और आगे है कि खाली पद में ज़्यादा महिला अभ्यर्थी रह गए, यानी कि ओबीसी और ईबीसी, ओबीसी कैंडिडेट और ईबीसी कैंडिडेट जो फीमेल कैंडिडेट थे उनके लिए यानी कि वह अभ्यर्थी मिला ही नहीं शिक्षा विभाग को। तत्पश्चात वह सीट ओबीसी और ईबीसी जो कि फीमेल कैंडिडेट्स था उसके लिए सीट खाली रह गया। और इसके साथ साथ एससी एसटी जो महिला और पुरुष दोनों के लिए पद खाली रह गया। तो इस प्रकार से देखा जाए तो जो बहाली होनी थी नब्बे हज़ार सात सौ बासठ यानी कि लगभग इक्यानवे हज़ार पदों के लिए, उसमें से कुल बहाली हुई उनचालीस हज़ार नौ सौ नवासी। तो इस प्रकार से पचास हज़ार से ज़्यादा सीट वैकेंट रह गया, खाली रह गया। तो निश्चित रूप से जो सातवें चरण की बहाली प्रक्रिया चलेगी शिक्षक नियोजन की, तो उसमें उन सीटों को फुल करने का ज़रूर प्रयास किया जाएगा, काफ़ी यानी कि भरसक प्रयास किया जाएगा शिक्षा विभाग की ओर से। कुछ नियमों में संशोधन किया जाएगा, बहाली प्रोसेस में कुछ इस प्रकार का तब्दीली किया जाएगा कि वह सीट अगले सातवें चरण की जो प्रक्रिया चलेगी उसमें ना बचे और पिछले पीछे में जो छठे चरण की बहाली प्रक्रिया चली उसकी पुनरावृत्ति फिर ना हो कि सीट खाली रह जाए। तो आज के वीडियो में बस हम लोग इतना ही बात करने के लिए उपस्थित थे। तो निश्चित रूप से यह जानकारी आपको ज़रूर कोऑपरेट करेगा सातवें चरण की जो आपकी ट्रेजेडी है, आपको जो रूपरेखा बनानी है उसमें पहुंचने के लिए और एक सुयोग्य और अच्छे शिक्षक बनने के लिए। Thanks for watching, good bye.